सो हे नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजय और फिर एक नया वीडियो में आपका दिल से स्वागत है। तो दोस्तों मैं आप इस वीडियो को थंबनेल को देख के इस वीडियो में आए हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि पाँच मिनट में सबसे खूबसूरत बिरयानी और लजीज बिरयानी बनाना कितना आसान है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ज़्यादा देर ना करते हुए आपको सिखाऊंगा सबसे लाजवाब बिरयानी बनाने का तरीका और इस रेसिपी को आप सब तरह से बना सकते हैं, या आपको नॉनवेज बनाना हो या आपको वेज बनाना हो या अंडे का बनाना हो या किसी भी चीज़ का कैसे ही बनाना हो। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। चलिए।
सो गाइस, हम आ चुके हैं सीधे टॉपिक पे और हमने एक कुकर चढ़ाया है चूल्हे पर। हमारा ये देहात का चूल्हा है। हम इसमें डालेंगे पचास ग्राम लगभग तेल और इसको हम थोड़ा वेट करेंगे। ये देखिए दो तीन मिनट गर्म होने के बाद हम इसमें थोड़ा प्याज डालेंगे। ये प्याज हम इसको गार्निशिंग के लिए डाल रहे हैं। ये देखिए लाल हो चुका है और हम इसको निकाल देंगे। अब इसी तेल में हम क्या करेंगे कि ये जितना सारा गरम मसाला है हम इसको बारी बारी से डालेंगे। ये देखिए अब हम इस मसाले को लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे जब तक कि ये लाल ना हो जाए। और इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को भी हम लगभग पाँच छः प्याज काट लिए थे और इसको अच्छे से मिला मिला के भूनेंगे ताकि ये इसमें लाल हो जाए। और ये इसमें लाल होने से क्या होगा कि इसमें अच्छा स्वाद आएगा और आपको ये मालूम होगा। आप ये मिर्चा भी डाल सकते हैं इसमें, ऑप्शनल है। और हम इसको बारी बारी से बढ़िया से भूनते जाएंगे जब तक कि ये लाल ना हो जाए। और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट है, आप इसको डाल दे, इस अभी ही डाल दीजिए ताकि इसमें ये मिल जाएगा। ये इस तरह का जान है, इस बिरयानी का जान है। इसको डालिएगा तो क्या होगा कि इसको थोड़ा अच्छा से सेंट आएगा। और इसको हम लगभग भूनते रहेंगे। और ये है दोस्तों मेरा चावल लगभग तीन गिलास है। हम इसको दो पानी से धो देंगे ताकि पंद्रह मिनट तक फूल जाए। अब हम ये मसाला है घर का मसाला, अब हम इसको डालेंगे और इसको भी लगभग भूनते जाएंगे भूनते जाएंगे, लगभग पाँच मिनट तक भूनेंगे। और इससे भूनते जाएंगे ताकि मसाला भी लाल हो जाए और इसमें हमारा स्वाद खिल के आए। अब ये हमारा पुदीना है और ये हमारे हाथ में है दही, दही है। दही को डाल देंगे और दही डालना चाहिए ताकि मसाला है जो अच्छा बन के बढ़ के आए। अब हम इसको ढक देंगे और देखिए बुनबुना सा आ रहा है, खिल उठा है। अब हमारा ये टमाटर है जो टमाटर भी इसमें डाल देंगे। टमाटर हम पहले इसलिए नहीं डालते क्योंकि गल ना जाए, इसलिए अभी हम डाल रहे हैं। अब इसको भूनेंगे। देखिए ढक दिए थे, ढकने के बाद हम इसको खोले हैं। देखिए कितना अच्छा सा स्वाद आ रहा है, ओहो। और इसमें हम पाँच छः काजू डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आपको जितना नमक चाहिए उतना डाल सकते हैं, कोई कम कोई ज़्यादा खाता है। उसके बाद हम इसको मिलाएंगे और मिलाते जाएंगे और भी अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए हमारा मसाला सट रहा है, सट रहा है मतलब कि आपका मसाला में स्वाद आ रहा है। अब ये हमारा चावल जो है फूल चुका है, हम इसको साइड में रखेंगे। अब हमारा चावल जितना था हम उतना इसमें पानी डालेंगे। ये हम देखिए तीन गिलास पानी डालने वाले हैं, एक गिलास डाले हैं और ये देखिए दूसरा गिलास डाल रहे हैं। मतलब कि तीन गिलास डालेंगे और कम ही अच्छा होता है क्योंकि उसमें जो है कि सोखता है तो उसमें ज़्यादा सा मतलब अच्छा लगता है देखने में, चावल खिलखिल क्या खिलखिल के आता है।
और इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद इसको थोड़ा सा हम ढक देंगे। ढकने के बाद थोड़ा अंदर खोल के उठेगा। ये देखिए कितना मस्त खोल रहा है और क्या स्वाद है दोस्तों, वाह कितना मस्त है। सेंट तो बिल्कुल एकदम बिरयानी वाला स्वाद अभी से आ रहा है, my God. तो ये पानी जो खौल उठा है तो हम इसमें डाल देंगे क्या, ये चावल जो हमने फुलाया था लगभग पंद्रह मिनट, सारे चावल को हम डाल देंगे। डालने के बाद हम इसको थोड़ा मिलाएंगे। देखिए अभी हम पहले चावल को बढ़िया से डाल देते हैं, आप थोड़ा देखते रहिए क्योंकि और घर पे आप दोस्तों आराम से बना सकते हैं। कितना विस्तार से आपको हम बताने का कोशिश कर रहे हैं। तो कितना देखिए हम इसको देख रहे हैं, चावल हमारा ऊपर पर दिख रहा है और ये हमारा कुछ गाजर और बीन्स है जो ऑप्शनल है। हमने एक एक पानी में उबाल के रख लिया था ताकि मतलब दिखे उसमें। और ये हमारा अंडा है, तो हमने आपको बताया था कि आप कुछ भी बिरयानी बना सकते हैं इस मसाले से। तो सारे अंडे को हम थोड़ा-थोड़ा छेदा कर लेंगे ताकि मसाला अंदर तक जाए और मज़ा आ जाएगा खाने में आपको भी और हमको मज़ा तो आने वाला ही है दोस्तों। तो चलिए बारी-बारी से सबको हम छेदा कर लिए, अब डाल दिए। अब थोड़ा अंडे को जो है हम थोड़ा अंदर लेके जाएंगे, चावल के अंदर डालेंगे ताकि उसमें मसाला जो है जाके बैठे और अंडा भी अंदर तो जो है सो आपको दिख ही रहा होगा, मज़ा आने वाला है। बाकी धनिया पत्ता डाल देंगे। और हाँ दोस्तों, जो हमने प्याज शुरुआत में जो तल के रखा था उसको हम ऊपर से गार्निशिंग कर देंगे। मतलब इसका जो सेंट है ना, भुना भुना सा सेंट आने वाला है उसमें, तो हम उसको डाल देंगे उसमें। अब ये क्या करेंगे, हम इसको ढक देंगे, ढक देंगे बढ़िया से ताकि इसका जो स्मेल है बाहर ना आए। अब हमने इसको ढक दिया, देख रहे हैं आप। इसमें कुछ वजन डाल सकते हैं। बार ज़्यादातर लोग आपको बताएंगे कि कुकर में सीटी लगाएं। दोस्तों आप कुकर में सीटी कभी ना लगाएं, नहीं तो आपका स्मेल जो है चला जाएगा। ये देखिए हमने बिरयानी को उतार लिया है और कितना खूबसूरत लग रहा है। आपका तो मतलब मन करता होगा कि अभी खा लें, मगर दोस्तों आपको नहीं मिलेगा, आपको खुद बनाना पड़ेगा। और हम अभी इसको खाएंगे। और ये देखिए हमारा चावल जो है मतलब जो होता है ना भरभरा टाइप का, उस टाइप का आ रहा है स्मेल। वाह वेरी नाइस दोस्तों, बहुत मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों हमारी सी एक छोटी सी कमी रह गई थी, उसका कमी हम पूरा करेंगे। या आप कुछ खाने वाला कलर डाल सकते हैं, कलर डालेंगे तो मतलब लगेगा कि वाह हम तो घर में खा रहे हैं। और आप जैसे होता है ना गेस्ट को खिलाएंगे ना तो गेस्ट भी मतलब सोचेगा कैसा मतलब कल, कल, कलर टाइप का लग रहा है देखने में, और बहुत मज़ा आएगा। खाने वाला का तो दिल देख के भर जाएगा, वाह हमारा देखिए कितना अच्छा सेंट आ रहा है। और हमने सारा निकाल लिया है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना मस्त कलर आया है इसमें, कितना अच्छा लग रहा है। और हमारा अंडा भी मस्त लग रहा है देखने में। चलिए हम खाने के लिए निकाल लिए हैं और आप भी मतलब देख के संतुष्टि करिए। हम खाने के लिए जा रहे हैं, हमारा फुल फैमिली इसको खाएंगे और एंजॉय करेंगे।
लास्ट फाइनली मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और एकदम लजीज बनी है, हमने टेस्ट कर लिया और एकदम लाजवाब और लजीज। आप भी बनाएं और अपने फैमिली में शेयर करें और खाएं। तब तक हमारे वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।